Hello friends, welcome to UPSC NiTi। जी अपना UPSC 2017 का प्रीलियम EXAM का पेपर जो है वो हो चुका है। I hope अभी तक आपने अपना मार्क्स वगैरह जो है वो निकाल लिए होंगे और एक अपना कुछ जो स्ट्रैटेजी है वो बना ली होंगी। तो देखते हैं मतलब क्या करना है, हमें आगे कैसे बढ़ना है। तो सबसे पहली बात, रियली सॉरी फॉर that कि हम पिछले कुछ समय से कंटिन्यूटी हमारे चैनल पे मेंटेन नहीं कर सके। मेरे कुछ हेल्थ इश्यूज थे, पिछले साल मैं बीमार था, उसके मतलब साइड इफेक्ट जो थे अभी मुझे EXAM के जैसे पास आ गई थी तो हेल्थ पे ज़्यादा मैं ध्यान नहीं दे सका, उस वजह से मतलब बहुत ही ज़्यादा वो सभी हेल्थ इश्यूज बढ़ गए थे, तो इस वजह से हम कंटिन्यू नहीं कर सके। तो चलिए देखते हैं अभी थर्ड जु-, थर्ड जुलाई से जो है हमें स्टार्ट करना है अपना 2018 के लिए। मतलब इसमें हम क्या करेंगे 2018 में प्री और मेंस दोनों के लिए जितना ज़्यादा हो सके उतना आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली बात जो हमें इस साल के लिए अभी करनी है, तो अभी आपका पेपर जो है हो चुका है 2017 का। 2017 के पेपर से आपने जो कोई भी एक अपना कंक्लूजन जो कुछ भी निकाला है वो अपना पहले तो एक बात लिख लीजिए। मतलब क्या है कि आपने ये, आपने ये एक एक्स बात जो थी वो अच्छी की, वाई बात जो थी वो आपने गलत कर दी थी, आपको ये कुछ जेड चीज़ें हैं जो आपको आगे सुधारनी है वगैरह, ऐसे कुछ ना कुछ जो है ना, जो कोई भी आपका उस दिन का एक्सपीरियंस था वो पहली बात तो है अच्छे से इसको नोट कर लीजिए। और नोट करना मतलब अगर आप उसको लिख लेंगे ना तो सबसे ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो ये पहली बात जो थी जो हमें आपको बतानी थी। तो देखिए एक बात वो हो गई। दूसरी बात जो है अभी ये जो मतलब मैंने अपने जो कुछ एक्सपीरियंस थे वो यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, मतलब, अ, considering about the UPSC NiTi channel, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात क्या है कि यू और us cannot things cannot take things for granted. मतलब हुआ क्या है ना कि देखिए हमें भी आपको भी लगा होगा कि किगाली एग्रीमेंट जो था वो आने वाला है, साउथ चाइना इशू, इशू जो है वो आने वाला है। मैं पेपर के पेजेस टर्न कर रहा था, कर रहा था, 90 नंबर 100 नंबर तक आ चुका, लेकिन किगाली ना मिला ना कोई अपना साउथ चाइना सी मिला। तो यह है कि हमें जो कोई फैक्ट जो है ना मतलब ऐसे ग्रांटेड नहीं लेना है कि इस पे UPSC क्वेश्चन पूछेगा ही। हमें जो है अपना ज़्यादा से ज़्यादा एनालिसिस करना है जो कुछ भी हमारी न्यूज़ सामने आती है, और साथ ही साथ जितनी ज़्यादा हो सके उतने मतलब, अ, अ, करंट अफेयर्स, हम अपना करंट अफेयर्स और जो हमारे एनसीईआरटी का जो बेस है उसको सबसे ज़्यादा पक्का करना है, ठीक है। तो ये दो बातें हो गई। उसके बाद हमें इंटेंसिव प्रिपरेशन चाहिए। UPSC अगर आपने इस साल का पेपर जो है अगर अच्छे से आप उसमें मतलब EXAM के बाद भी अगर आपने एक बार अच्छे से देखा होगा तो देखिए ऐसा कुछ फिक्स पैटर्न नहीं रह, रह गया UPSC का कि सिर्फ इस पे ही फोकस करेगा। मतलब इस साल अभी पॉलिटी पे 23 लगभग क्वेश्चन थे, मतलब अलग-अलग, अ, जो सोर्सेस है अलग-अलग, अ, बात बता रहे हैं, लेकिन लगभग 20 प्लस तो क्वेश्चन पॉलिटी पे थे ही। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि UPSC अगले साल भी मतलब, अ, 20 प्लस क्वेश्चन ही पूछेगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि अभी पॉलिटी आपका पेपर, अ, मतलब थोड़ा अच्छा नहीं गया है तो पॉलिटी का एक बुक लीजिए और पूरा पॉलिटी पढ़ लीजिए। होगा ऐसा आप पो-, पूरा पॉलिटी पढ़ लेंगे और UPSC अगले साल जो है वो इकोनॉमी पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछ लेगा। ऐसे कुछ ना कुछ बातें जो है UPSC करता रहता है। तो हमें जो प्रिपरेशन का जो अपना पूरा दौर है उसको पूरी इंटेंसिव करना है, जितने ज़्यादा हो सके अपना एनालिसिस अच्छे से करना है। ऐसी कोई बात नहीं कि मैं हर मुझे सामने आने वाली जो कुछ चीज़ है वो सब कुछ पढ़ना है, लेकिन अपना एक प्रिपरेशन का जो स्टाइल है मतलब उसको एक ऐसे फोकस रखना है कि हमें क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, और इसके लिए सबसे ज़्यादा आपको ले, है, जो कोई हेल्प लेनी है वो लेनी है अपनी प्लानिंग की। एक अपना अच्छे से स्केड्यूल बनाइए। मतलब अभी मैं जो एक इस वीडियो में आपको स्केड्यूल बताने वाला हूँ वो लगभग एक तीन चार महीनों का, मतलब मेंस एग्जाम तक का होगा, क्योंकि प्लानिंग तो वैसे ही चल रही है अभी के लिए। तो प्लानिंग जो अपना कुछ है अभी इसमें जो हम स्केड्यूल बताने वाले हैं वो पूरी तरह से प्लानिंग जो है वो उस हिसाब से कर दी गई है, ठीक है। और जो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो इस EXAM के बाद मुझे लगा कि upgrade your skills by adapting consist constantly to need of the exam. तो देखिए पिछले साल जो था EXAM बहुत ही ज़्यादा करंट अफेयर की बेस पे था, इस बार जो EXAM है वो एनालिसिस के बेस पे है। तो एक हम कोई भी ऐसी बात जो है वो अछूत नहीं रख सकते कि हमें करंट अफेयर्स नहीं पढ़ने हैं या फिर हमें सिर्फ एनालिसिस करना है, ऐसी कोई बात नहीं है। हमें जितना ज़्यादा हो सके, जितने हम ज़्यादा एफर्ट्स लेंगे उतने ही ज़्यादा इसमें इस EXAM में सक्सेसफुल रहेंगे, ठीक है। तो ये हो गई मेरी बातें जो मुझे लगा कि मुझे इस पर फोकस करना चाहिए। मतलब जी अभी के लिए मेरा EXAM तो ठीक गया है, लेकिन फिर भी ये जो बातें हैं ना, मुझे लगा कि इसको करना चाहिए। तो आप भी अगर आप चाहेंगे तो एक पेपर लीजिए और अपना जो कुछ भी एक एनालिसिस था वो लिख लीजिए। बाद में क्या करना है, सो अभी हमें UPSC 2018 के लिए रेडी होना है। रे, रेडी होना है मतलब क्या करना है कि जो कोई भी UPSC प्री या फिर मेंस का जो कोई भी क्वेश्चन होगा उसके लिए हमें एक अच्छे से मतलब पूरे कॉन्फिडेंस से हमें उसको सॉल्व करना है, be it C S prelim, prelim या फिर मेंस, ठीक है। प्रीलिम होगा तो हमारे जितने ज़्यादा mcqs हम सॉल्व करेंगे उतनी ज़्यादा हमें हेल्प होगी। अगर मेंस की बात करेंगे तो प्रयास ये तो यही रहना चाहिए हमारा कि लगभग हर दिन तीन से चार तो क्वेश्चन जो है वो हमें सॉल्व करें, तो सो that हमारे मतलब हम ज़्यादा प्रिपेयर्ड रहे, ठीक है। आप तो जानते हैं मेंस में जितने हम ज़्यादा वर्ड्स यूज करते हैं उससे मतलब आ, हमें पूरी तरह से अपना EXAM जो है वो डिपेंड करता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा you words मतलब 200 की लिमिट है, तो कीवर्ड्स हम जितने ज़्यादा यूज करेंगे उतना ही हमें मेंस में फ़ायदा होगा, ठीक है। तो देख लेते हैं हमें हमने जो एक मेरा प्लान है कि हमें क्या करना है, UPSC NiTi पे कैसे फॉलो करना है। तो देखिए मंडे एक अल्टरनेटिव डे पे, ठीक है। तो सबसे पहले मंडे, वेनसडे और फ्राइडे, इन दिनों पे जो हमारा रेगुलर जो डेली क्विज होता था वो हम पोस्ट कर देंगे। मतलब मंडे से थर्ड जू, जुलाई से पहले तो मंडे को, फिर वेनसडे को और फ्राइडे को हम डेली क्विज जो है वो पोस्ट कर देंगे। उसके साथ जो अब हमारा मतलब मंडे के बाद अल्टरनेटिव डे ट्यूसडे, फिर थर्सडे एंड सैटरडे, उस दिन हम अपना एक करंट जो कोई भी करंट इवेंट का एनालिसिस है जो हमें मतलब मेंस के लिए हेल्पफुल रहेगा वो हम पोस्ट कर देंगे। तो आपको लग सकता है कि दोनों वीडियो हम एक ही दिन क्यों पोस्ट नहीं कर रहे। जी हुआ ऐसा है कि अभी जो हमारे बाकी जो साथी थे UPSC NiTi के, उनका रिसेंटली हमारा स्टेट सिविल सर्विसेज EXAM का रिजल्ट लग चुका है और वो अभी मतलब अगले दौर में सिलेक्ट हो चुके हैं। तो वो कह रहे हैं कि उनको अभी मतलब मेन्स के लिए उसकी अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। तो अभी हुआ ऐसे है कि UPSC NiTi का जो मैक्सिमम जो काम करना है वो मुझे करना है। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि एक बंदे के लिए ज़्यादा एक काम करना, साथ ही साथ मुझे अपने इस साल के मेंस के लिए भी पढ़ना है, तो एक बंदे के लिए मुझे जितना कुछ पॉसिबल हो सकता है मैं आपको बेस्ट बेस्ट जो कुछ भी पॉसिबल होगा वो सिर्फ वही प्रोवाइड करूंगा। तो एक बात मतलब एक आप उल्टा ज़्यादा अच्छा कंसिडर कर सकते हैं कि मैं जो कुछ भी प्रोवाइड करूंगा ना वो कंसाइज होगा। तो एक बात तो मैं इतनी आपको बता सकता हूँ, ठीक है। तो अल्टरनेटिव डेज पे सबसे पहले हम DAILY QUIZ FOR UPSC और जो अपना सेकंड ओपिनियन, ये नाम मैं देना चाहूँगा इसको, जो हमारा होगा करंट इवेंट का एनालिसिस। तो आप तो जानते हैं हिंदू के लिए दो तीन जो अच्छे चैनल है, ओनली I S है या फिर स्टडी I Q है, साथ ही साथ अनअकैडमी है, इनके हिंदू पे एनालिसिस जो है वो प्रोवाइड होते रहते हैं और आप जरूर फॉलो कीजिए उनको, क्योंकि वो है ना बहुत कुछ उनमें से जो है वो बहुत कुछ अच्छे एनालिसिस होते हैं, वो आप जरूर फॉलो कीजिए। और साथ ही साथ ऐसे कुछ जो टॉपिक होंगे जिन पे मुझे लगता है कि और आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए, मैं उन पे भी आपको इस सेकेंड ओपिनियन के अंडर कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करूंगा। और आपको ये कब तक करना है तो मंडे से फ्राइडे अच्छे से इनको सभी को कीजिए, मंडे से सैटरडे, और संडे को मैं मेरा कोशिश मेरी कोशिश तो यही रहेगी कि आपको इस जो कुछ हम रेगुलर करते थे एक revision वीडियो पोस्ट कर देना, वो हम कर देंगे। और एक बात, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है मैं प्रयास कर रहा हूँ कि हम स्टार्ट कर दें इस जुलाई मंथ से। जैसे कि आप जानते हैं हमारे पीएम मोदी सर जो है हर महीने के अगले संडे को एक आखिरी संडे को एक मन की बात रखते हैं, तो हम भी ऐसे कुछ सोच रहे हैं, मतलब आपके भी कुछ ना कुछ डाउट्स होते हैं, मतलब जब प्रिपरेशन करते हैं तो कुछ ना कुछ डाउट्स जो है वो कंटिन्यूसली आते रहते हैं। मतलब सिर्फ एजुकेशनल नहीं कह रहा हूँ मैं, बाकी भी मतलब को कैसे पढ़ना है या फिर कुछ क्या एक्स एक्स चीज़ है वो कैसे करूँ, या फिर कुछ भी होता है कि सुबह जल्दी उठा नहीं जा रहा, क्या कर सकते हैं इसके लिए, तो ऐसे कुछ जो छोटे छोटे डाउट्स होते हैं ना, तो इन पे अगर आप कुछ हमसे पूछना चाहे तो ऐसे मैं मतलब ये एक ऑप्शन दे रहा हूँ कि हैशटैग UPSC NiTi, ऐसे आप कमेंट्स कर दिए कर दीजिए, सो that मुझे भी ये जो कुछ कमेंट्स होंगे वो सेग्रीगेट करना थोड़ा आसान रहेगा। और इनका सभी ऐसी वीडियो, सभी ऐसी कमेंट्स का एक वीडियो हम अपने आखिरी संडे के दिन, मतलब महीने के आखिरी संडे में वो हम पोस्ट कर देंगे। तो देखते हैं, मतलब ये अभी मेरा एक बेसिक प्लान है, जो ये जो प्लान है मैं अपने हर रोज़ के अपने वीडियो में मैं आपको दिखाता जाऊंगा और क्या-क्या मतलब अभी करना है वो आपको एक बेसिक आइडिया देता रहूँगा। लेकिन एक बात याद रखिए, अभी UPSC NiTi पे काम करने वाला एक बेसिकली तो मैं अकेला हूँ, सो कंटेंट जो है वो कम होगा, लेकिन मैं एक आपको बताऊंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट जो है वो अच्छा कैसे होगा, ये आप, आप भी मतलब देखिए कि कैसे करना है, ठीक है। तो देखिए जो टाइम अलॉटमेंट हमें कैसे करना है, तो अगर आप कंसीडर कीजिए कि आप लग-, लगभग जो है वो दस, आ, दस या ग्यारह, हाँ, घंटों के लिए अगर आप पढ़ाई करते हो तो देखिए मंडे से फ्राइडे तक आपको दस से ग्यारह घंटे तो है वो रेगुलर पढ़ना है, ठीक है। और सैटरडे और संडे को थोड़ा सा जो है ना अपना पेस जो है वो कम कर दीजिए। मैं ऐसी बात क्यों कर रहा हूँ कि आपने आप, आ, थ्री इडियट्स मूवी देखी होगी, अपना ब्रेन जो है ना वो एक थोड़ा मतलब दिल दिमाग जो है वो थोड़ी देर, देर के बाद है ना ऐसे अगर एक ही चीज़ पे कंटिन्यूटी अगर रखना हो ना तो बोर हो जाता है। और ऐसे अगर आप कंसिडर करोगे कि एक हफ्ते भर के लिए आपका एक ही स्केड्यूल अगर रहेगा कि दस घंटे पढ़ना है, तो एक हफ्ते दो हफ्ते आप मैक्सिमम जो है वो इस स्केड्यूल को कंटिन्यू कर पाओगे। बाद में क्या होगा कि नहीं यार नहीं हो रहा है, ऐसे हो जाएगा। तो एक काम कीजिए, संडे जो है उसको मतलब थोड़ा सा काम कम कर दीजिए। संडे को बेसिकली क्या है कि जितने ज़्यादा हो सके उतनी अपनी रिवीजन कर दीजिए, क्योंकि आप तो जानते ही अभी भी UPSC का जैसे कुछ पैटर्न चल रहा है तो जितनी ज़्यादा आप किसी भी चीज़ की रिवीजन करोगे वही उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो जैसे कि हमने कहा मंडे मंडे से फ्राइडे तक पूरी अच्छी तरह से रिवीजन कर लीजिए, सॉरी पढ़ाई कर लीजिए। सैटरडे को भी एक बेसिक मतलब अच्छा टाइम जो है वो पढ़ाई के लिए अलॉट कीजिए, और संडे को जितनी ज़्यादा हो सके उतनी अपनी सभी जो आपने हफ्ते भर में कुछ जो कुछ भी पढ़ा है उसकी अच्छे से रिवीजन कर लीजिए। क्योंकि क्या है ना, रिवीजन आप जितनी ज़्यादा करोगे उतने ही अपने चांसेस जो है पास होने के वो बढ़ते जाएंगे। और एक बात कीजिए कि एक हफ्ते भर में आप कुछ ना कुछ पढ़िए और संडे को उस पर कुछ ना कोई मतलब मेंस का एक टेस्ट दे दीजिए या फिर UPSC जो अपना प्री है उसके कोई टेस्ट दे दीजिए और अपना एनालिसिस कीजिए कि जो मैं हफ्ते भर में पढ़ रहा हूँ वो एक सही डायरेक्शन में है या नहीं। क्योंकि अगर वो सही डायरेक्शन में नहीं होगा ना तो मतलब बाद में अगले साल अगर आप सोचोगे कि ये मैंने गलत कर दिया, ऐसे अगर अगले साल समझने से अच्छा है कि अभी आप देख लो कि हर हफ्ते क्या अपनी गलतियां क्या हो रही है, अभी मुझे क्या चेंजेस करने हैं। तो ये हर हफ्ते अपना एक जो सेल्फ चेकअप सेल्फ चेक जो है वो करते जाइए। और बाकी क्या हमें इसके बारे में बताना है, तो सबसे पहले हमें अभी जो मैंने कहा कि हमें प्रीलिम और मेंस के लिए एक इंटीग्रेटेड अप्रोच जो है वो अपनाना है, ठीक है। तो क्या है कि प्रीलिम्स भी हमारे लिए 2018 थर्ड जून 2018 को अपनी अगली अगली प्रीलिम्स होगी, तो उसके लिए एक अच्छा सा अप्रोच जो है वो हमें अभी से स्टार्ट करना है, ठीक है। तो लगभग टेन एमसीक्यू जो है वो हर रोज सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और उसके साथ साथ पॉसिबल जितने मैक्सिमम आपको हो गए मिनिमम तीन से चार में एमसीक्यू, मतलब हर पेपर पे एक। देखिए इनसाइट है जिसपे अच्छे एमसीक्यू हर रोज जो है क्वेश्चन आते रहते हैं, साथ ही साथ आईएएस बाबा है और भी कोई ऑप्शन होंगे आपके सामने जो जिसपे आपको हर रोज के लिए मेंस के क्वेश्चन जो है वो प्रोवाइड होते रहेंगे। तो देखिए जितने ज़्यादा हो सकेंगे उतने मेंस की, मतलब जितनी ज़्यादा आप राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। तो ये एक बेसिक बात हो गई और ये कोशिश कीजिए कि आप ये हर रोज सॉल्व करेंगे, ठीक है। बाद में the confidence you will get when you solve these answers is immense, ठीक है। तो ये जो बात है ना कि अगर आप एक कंटिन्यूटी रखते हैं अपने पूरे प्रयास में तो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आपको फायदा होगा। बेसिक में हो, स्टार्टिंग में क्या होगा कि आपको तीन चार क्वेश्चन लिखने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप लगभग फोर्टी फोर्टी फाइव डेज अगर आप ये एक अपना पूरा सेशन अगर आप ये कंटिन्यू रखते हो ना तो ज़्यादा आपको इससे हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो ये एक बात देख लीजिए कि आप जितना मतलब ऐसे नहीं करना है कि आज मैं पहले दिन से चार क्वेश्चन स्टार्ट कर दूंगा, ऐसे नहीं करना है। आज एक क्वेश्चन कीजिए, एक हफ्ते भर के लिए एक ही क्वेश्चन जो है वो एक एक क्वेश्चन लिखते जाइए, अगले हफ्ते से दो क्वेश्चन लिखना स्टार्ट कर दीजिए, उसके अगले हफ्ते से तीन क्वेश्चन, फिर चार क्वेश्चन, ऐसे अगर आप ग्रेजुअली इंक्रीज करते जाओगे ना तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो ये एक बात जो है हमें इंपॉर्टेंट है। और हमारी हैबिट्स जो अगर आप ऐसी ही एक दो तीन ऐसे अगर ग्रेजुअल इंक्रीज करते जाओगे तो ये जो बातें हैं हमारी हैबिट में आ जाएंगी, और जितनी ज़्यादा आपकी अच्छी हैबिट्स UPSC के दौरान अगर बनती जाएगी तो उसका ही उतना आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो अभी करना कैसे है, तो सबसे पहले जो कोई भी अपना सभी सिलेबस जो है ना उसको एक अच्छे से डिवाइड कर लीजिए, मतलब अपना जो टाइम जो है उसको अच्छे से डिवाइड कर लीजिए। मतलब प्रीलिम्स के लिए आपको कुछ पर्टिकुलर टाइम जो है वो अलॉट करना है, ऑप्शनल जो है अपना उसके लिए कुछ टाइम जो है वो अलॉट करना है, जनरल स्टडी जो है मतलब अपना जीएस का जीएस 1 2 3 4 जो है अपना उसके लिए कुछ ना कुछ टाइम जो है वो अलॉट करना है। उसके बाद अपना जो करंट अफेयर जो है, आप तो जानते हैं कुछ भी हो जाए हमें करंट अफेयर्स को छोड़ना नहीं है। मतलब इस साल कम कंपैरेटिवली कम आया था, डायरेक्ट क्वेश्चन जो थे वो कम आए थे, लेकिन इनडायरेक्टली तो सभी क्वेश्चन जो है वो करंट अफेयर पे ही बेस्ड है। तो जितना ज़्यादा हो सके उतना करंट पे जो है वो फोकस कर दीजिए। और मैं एक, एक चीज़ जो है जो आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, देखिए क्या है कि अगर आप आ, हर दिन अगर 10 घंटे पढ़ते हो तो उसमें से 2 घंटे जो है वो अपने मेंस के क्वेश्चन सॉल्व करने में और प्रीलिम के कुछ एमसीक्यू सॉल्व करने में बिताइए, ठीक है। 2 घंटे जो है वो इसके लिए होने ही चाहिए हर रोज के। इसके बाद आपके जो 5 घंटे इनमें से, तो ये आपको यूज करने हैं अपनी जीएस के प्रिपरेशन के लिए, 2 आवर्स आपको स्पेंड करने हैं अपने ऑप्शनल के लिए, और 1 घंटा जो है आपको करंट अफेयर्स के लिए इसमें अलॉट करना है। I hope जो हमारे वीडियोज जो बाकी जो होंगे ये भी आप इसमें करंट अफेयर्स के बेसिस पे ही अक्सर जो है वो हम पोस्ट करते हैं, तो इस पर ही आप कंसिडर कर लेंगे। तो ये जो आप मतलब अपना 10 घंटों का जो एक फ्रेम है वो ऐसे कुछ ना कुछ कर दीजिए, और जितना ज़्यादा हो सके उतना इसमें परसिस्टेंट रहिए, क्योंकि क्या है ना कि आप जितने ज़्यादा एक एक फ्लो जो है आपका वो जितना ज़्यादा मेंटेन करोगे उतना ही आपके लिए एक हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो मतलब एक इनिशियल जो फेज़ होगा आपको उस समय तो थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा कि मतलब मैं बहुत ज़्यादा लिखने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है या फिर ऐसी कुछ ना कुछ बातें होंगी, लेकिन क्या है कि जैसे जैसे आप ये 20 25 30 दिनों तक आप ये अगर कंटिन्यूटी मेंटेन करोगे तो आपको ही लगेगा कि मैं मतलब 3 घंटों में अभी इस हाल में हूँ कि मैं अभी 3 घंटों में अपने 20 क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट कर पा रहा हूँ। ऐसे नहीं होगा कि अभी मुझे 40 मिनट लग रहे हैं। मतलब मैं अपनी बात बताता हूँ, जब मैंने क्वेश्चन लिखना स्टार्ट कर दिया था ना, मुझे एक क्वेश्चन लिखने के लिए 40 मिनट लगते थे। अभी मैं जब पिछले साल जब मैं दे रहा था तो मुझे सॉल्व कर रहा था, तब मुझे मतलब फिफ्टी फिर भी फिफ्टीन फिफ्टीन मिनट्स तक तो लग ही जाते थे एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। लेकिन जैसे जैसे अपना नॉलेज बढ़ता है, अपनी एनालिसिस पावर बढ़ती है, तो हम इस पोजीशन में आ जाते हैं कि हमारा जो पेपर होगा वो तीन घंटे में हम बीस क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसा भी नहीं करना है कि तीन घंटे है मतलब हमें पूरे बीस के बीस क्वेश्चन के लिए नौ मिनट जो है एक अलॉट करने हैं। जो पंद्रह क्वेश्चन होते हैं जो हमारे अच्छे होते हैं तो इनके लिए आप ज़्यादा टाइम अलॉट कीजिए। कुछ दो तीन ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि जिन पे हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पता नहीं होती, लेकिन कुछ ना कुछ तो हमें पता होता है, ऐसे क्वेश्चन के लिए थोड़ा और कम। और जो ऐसे कुछ क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन तो हर साल पेपर में होते ही है कि जो जिनके बारे में हमें कुछ भी पता नहीं है, तो इन पे बस थोड़ा सा कुछ लाइन डायग्राम बना दिया, फ्लो चार्ट बना दिया, ऐसे कुछ जो फैक्ट्स है वो कर लीजिए, सो that ये बात भी हमारी मतलब अच्छे से सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, परसिस्टेंट रहिए। जो कुछ भी आप एक बता अपने जो स्केड्यूल बनाए ना वो अच्छे से फॉलो कीजिए, सो that जो UPSC का अगला जो अटेम्प्ट है हमारा वो अच्छे से हम सॉल्व कर सके। और एक बात, जो कोई भी अभी UPSC प्री 2017 के EXAM के बाद जो बाउंड्री लाइन पे है, मतलब क्या है कि अभी अलग-अलग इंस्टीट्यूट ने अपना अलग-अलग जो कट ऑफ जो है वो डिक्लेयर कर दिया है। अभी आप ये तो हमें तो पता नहीं कि UPSC का कट ऑफ जो है वो एन मौके पे क्या आएगा, लेकिन हमें जो मतलब एक आइडिया तो होता है ना कि एक 110 से अगर अच्छा होगा तो लगभग चांसेस जो है वो सिलेक्ट होने के ज़्यादा है, 100 से 110 के बीच में है तो अभी हम बाउंड्री लाइन पे है, उसके नीचे कुछ ऐसे। तो जो कोई भी हमारे फ्रेंड जो है जो बाउंड्री लाइन पे है, तो देखिए आपको अभी क्या करना है कि 2 घंटे जो है वो आपके ऑप्शनल के लिए तो पूरी तरह से डिवोट कर दीजिए, ठीक है। और उससे भी ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हमें लगभग उसमें से 2 घंटे में से जो कुछ अपना हाफ आवर या फिर 1 आवर जो होगा उसको हर दिन एक या 2 क्वेश्चन सॉल्व करने में, या फिर कुछ एटलीस्ट एक नोट लिख लीजिए कि जो अपना ऑप्शनल है उस पर। तो जितना ज़्यादा हम ऐसी बातें करेंगे ना उतना ज़्यादा ही हमारे मतलब ऑप्शनल के लिए। और अगर ऐसे भी कोई होना नहीं चाहिए कि डायरेक्टली जुलाई एंडिंग या फिर अगस्त में रिजल्ट आ गया और हमें मतलब हमारी कुछ ऑप्शनल की तैयारी नहीं थी, जीएस का कुछ प्रिपरेशन नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए ऑप्शनल पर अभी ध्यान दीजिए सो that हमारा मतलब जो कोई भी रिजल्ट होता है हम तैयार रहेंगे, ठीक है। और एक बात, व्हाट इफ नॉट फॉलोड, ठीक है। तो लगभग अक्सर लोग बताते हैं कि अपना है ना एक ऐसे कुछ तो मतलब गोल बना के रख लीजिए कि सामने हमें अक्सर दिखना चाहिए कि अगर मैं UPSC पास हो जाऊंगा तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ऐसे कुछ ना कुछ लोग कहते हैं कि ये आपका बना के रखिए। लेकिन मैं ना इस पर आपको एक थोड़ा डिफरेंट अप्रोच बताना चाहूँगा। देखिए क्या होता है कि हम अक्सर है ना पॉजिटिव बातें देखते हैं ना तो हमें अच्छा लगता है, लेकिन अगर आप है ना निगेटिव बातें लिखेंगे कि अगर मेरा ये 2018 का एग्जाम अगर मैं फेल हो गया तो क्या होगा, अगर ये बातें आपकी नज़रों के सामने अगर होगी ना, मतलब ये लिख के रखिए कि ये अगर बातें आपके नज़रों के सामने होगी कि मैं अगर फेल हो गया तो क्या होगा, मतलब मेरा एक साल, एक नहीं दो साल अपने वेस्ट हो जा मतलब चले जाते हैं। तो ऐसी कुछ ना कुछ बातें होती है कि वो है ना अच्छे से एक फ्रेम कर दीजिए कि अगर मैं इस साल का UPSC का EXAM फेल हो गया तो क्या होगा। ये जो एक निगेटिव मतलब ये थोड़ी सी निगेटिव लग सकती है आपको बात, लेकिन क्या है ना कि ये हमें मोटिवेट भी करती है कि नहीं मुझे ये अभी ये है और मुझे ये करना है, अगर मैं फेल हो गया तो मैं ऐसे ऐसी कुछ बातें हो जाएंगी। तो ये जो अपना कुछ जो एक बातें हैं ना वो ऐसे अक्सर लिख के लीजिए और हमें सामने अपने सामने रखिए। और जो मेन रीज़न है कि जो लोग मतलब फेल हो जाते हैं वो है इनकंसिस्टेंसी, ठीक है। तो हमें मेन बात तो वही करनी है, जैसे कि हमने कहा कि अपना एक टाइम लिमिट रखिए और ग्रेजुअली जो है वो अपना पूरा पेज जो है वो इंक्रीज करते जाइए। अभी आ, मतलब सभी लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होगा 10 घंटे पढ़ाई करना, तो 5 घंटे से स्टार्ट कीजिए, 5 6 7 ऐसे जैसे जैसे आप बढ़ाते जाएंगे उतना ही ज़्यादा आपको आने वाले EXAM में हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात UPSC के लिए है वो है डोंट गिव अप। आपको कुछ भी हो जाए गिव अप नहीं करना है, ठीक है। कि क्या है ना UPSC एक ऐसा मतलब एक लॉन्ग लॉन्ग प्रोसेस है, जैसे कि बहुत लोगों को भी लगता है कि एक मतलब पहले तो प्री EXAM होता है, उसके बाद मेंस होता है, उसके बाद इंटरव्यू होता है, तो एक प्रोसेस तो जो है वो लॉन्ग है। उसके बाद भी अगर कहीं बीच में अगर कुछ हो गया तो अपना मतलब अगले साल फिर से शुरू से इनिशियल पॉइंट से स्टार्ट करना है, तो एक प्रोसेस जो है वो बहुत बड़ी है। तो गिव अप नहीं करना है, अपने जो कोई भी हम प्रयास कर रहे हैं ना उसमें बस देखना है कि हमारी क्या गलती हो गई और उन्हें उन गलतियों को सुधारना है, ठीक है। तो देखिए एक बात जो हम मतलब ये जो था ना कि यहाँ पे मैंने ये जो पर्टिकुलर सिर्फ यही एक स्लाइड थी जहाँ पे इसको मैंने कुछ, कुछ भी मतलब, ये नहीं दिया था, टाइटल नहीं दिया था। तो अगर आपको इसको टाइटल मतलब मुझे अगर इसको टाइटल देना हो तो मैं तो यही दूंगा कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। अभी देखिए आपको इसके लिए टाइटल क्या देना है, ठीक है, मतलब ये आप कमेंट में मेंशन कीजिए कि आपको इसको टाइटल क्या देना है, सो that, मतलब ये जो आपका एक जो कमेंट होगा ना यहाँ पे वो आपका एक मोटो रहेगा अगले आने वाले एक साल के UPSC की प्रिपरेशन के लिए। तो देखिए आई होप जो कुछ मतलब बहुत दिनों के बाद बात कर रहा हूँ और अभी भी हेल्थ थोड़ी सी, अ, पूरी तरह से ठीक नहीं थी, तो देखते हैं कैसे कुछ प्लान होगा। जितना ज़्यादा हो सके मेरी आपको देने की मतलब, अ, जो कुछ कंटेंट है वो आपको प्रोवाइड करने की मतलब प्रयास तो वही रहेगा। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, देखिए जो हमारा थर्ड जुलाई होगा तब से हम डेली क्विज जो है वो स्टार्ट कर देंगे। उसमें जो कुछ हमारे मई और जुलाई मंथ, जून मंथ के जो कोई भी करंट अफेयर जो बाकी रह गए वो भी मैं रेगुलर अपडेट, रेगुलर वीडियो जो है उसमें कवर कर लूंगा। और साथ ही साथ मतलब मेरा प्रयास तो वही रहेगा। और साथ ही साथ जो कोई अपने, अ, मतलब दो दिनों के जो कोई करंट अफेयर्स होंगे, क-, क्वेश्चन क्विज जो होगा वो एक दिन में हम कवर कर लेंगे। और आने मतलब अल्टरनेट दिन पे अपना करंट अफेयर का जो कुछ भी एक इंपॉर्टेंट जो कुछ फैक्ट्स होंगे उन पर हम, उन पर हम एनालिसिस कर देंगे। और जो हमारा संडे होता है उस पर रेगुलर हमारा, अ, रिवीजन वीडियो एक होगा। और आखिरी के संडे में जो हमने कहा कि हमारे मन की बात, तो ऐसे कुछ हम वीडियो जो है आप अपने क्वेश्चन जो है कुछ पूछना चाहते हैं आप कुछ भी पूछिए, मतलब UPSC के बारे में आपको अगर कुछ भी लगता है या फिर आपको हमारे, अ, हमारे बारे में कुछ पूछना है वगैरह, लाइक ये आपने, अ, कैसे किया वगैरह, अभी जो हम कर रहे हैं बा-, जो पर्टिकुलर वीडियो बनाना वगैरह, ये कुछ भी जो कुछ भी आपको लगता है, जो कुछ भी आप इसके बारे में पूछना चाहिए ह-, वो हमें पूछिए। हम प्रयास करेंगे हमारा कि उस दिन मतलब जो हमारा आखिरी संडे होगा, म-, मोदी जी के ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे होता है, आप सुनिए उसको भी, ठीक है। म-, अ, म-, मन की बात जो है ना उस वो भी हमारे मतलब सिलेबस के लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको कह सकता हूँ, वो हो जाएगा तब हम ये वीडियो जो है वो पोस्ट कर देंगे। तो बताइए ये जो हमारा मतलब इनिशिएटिव है इसमें अगर आपको कुछ चेंजेस चाहिए, कुछ अगर आपको इसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो है कुछ, अ, चाहिए तो वो भी आप हमें बताइए, सो that मैं जो है इसमें मेरी, मेरा जितना कुछ हो सकेगा ना मैं सभी कुछ, अ, वो, वो सब कुछ आपको प्रोवाइड करने का कोशिश करूंगा, ठीक है। So thank you so much and have a happy wonderful day ahead. मिलते हैं थर्ड जुलाई को सुबह, जैसे हम अक्सर मिलते हैं। बाय।